नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन केयर सिक्स में। इस वीडियो के माध्यम से एक बड़ी अपडेट देने जा रहे हैं। 5 दिसंबर 2021 को आपका परीक्षा बिहार दरोगा का होगा या नहीं होगा या संभावना कितनी है, इसके बारे में जानकारी देंगे। क्योंकि Social Media पे एक नोटिफिकेशन वायरल हो रहा है, आप लोगों को भी शाम शाम तक इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। लेकिन ये जो नोटिफिकेशन है दोस्तों, ये Lakhisarai के जिला शिक्षा पदाधिकारी की तरफ से अपडेट किया गया है। अब मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूं कि आपका परीक्षा 5 दिसंबर को हो, 26 दिसंबर को हो, या अगले साल जनवरी में हो या फरवरी में हो, इससे कोई फर्क आपको नहीं पड़ना चाहिए। इनफैक्ट आपका परीक्षा अगर कल को हो जाए तो आपको अपने परीक्षा के लिए तैयार रहना है। इसके पीछे कारण क्या है कि देखिए, इस परीक्षा को नोटिफिकेशन निकले एक साल हो गया है और इस नोटिफिकेशन को जब एक साल निकले हो गया है तो आपकी तैयारी भी काफ़ी अच्छी थी। आपकी तैयारी अभी भी अच्छी है, आप अभी भी एग्जाम में बैठेंगे तो अच्छा स्कोर कर सकेंगे। हम आपके साथ जुड़े हुए हैं अपने चैनल YT Education से और आपका लगातार तैयारी करवाए हैं अपने मॉक टेस्ट के जरिए। स्ट्रेटजी बताया हम लोगों ने आपको कि आप इस स्ट्रेटजी से पढ़िए, ये सब्जेक्ट पढ़िए, लूसेंट को कैसे पढ़ना है, ये सारी चीज़ें आपको अपडेट किए थे। लेकिन यहाँ पे जो नोटिफिकेशन आया है, इस नोटिफिकेशन को एक बार जरूर देखिएगा, क्या बातें कही गई है मैं आपको यहाँ पे दिखला देना चाहता हूँ। नोटिफिकेशन थोड़ा सा अनक्लियर भी है, यानी कि साफ साफ यहाँ पे चीजें दिखाई नहीं दे रही है, लेकिन मैं आप तक इस चीज को पहुंचाने का प्रयास कर रहा हूं। आपको इसमें जो नोटिफिकेशन में क्या लिखा गया है इसमें आपको बताने का कोशिश कर रहा हूं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। दोस्तों ये वो नोटिफिकेशन है जो कि Social Media पे अभी बहुत ही ज्यादा वायरल हो रहा है। ये वायरल इसलिए हो रहा है क्योंकि देखिए ये बिहार दरोगा की परीक्षा को लेकर है। और इस नोटिफिकेशन में मित्रों क्या कहा गया है, तो इस मित्रों इस इस नोटिफिकेशन में कहा गया है, ये जो नोटिफिकेशन है सर आपका, ये है बिहार सरकार के द्वारा कार्यालय शिक्षा पदाधिकारी Lakhisarai के द्वारा अपडेट किया हुआ। और ये कब अपडेट किया गया है ये भी इसकी जानकारी यहाँ पे दी गई है। देखिए 24 तारीख का सिग्नेचर है यहाँ पे जिला शिक्षा पदाधिकारी Lakhisarai का। अगर ये नोटिफिकेशन आपको ऐसा लगता है कि फेक है तो आप बिल्कुल इसे विश्वास कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको मैंने शुरू में ही बोल दिया है कि आपको अपने ऊपर विश्वास रखना है। आज एग्जाम होगा तो आज आपको तैयार रहना होगा कमर कस के कि आज आपका ये परीक्षा है तो हमको आज एग्जाम देना है। मैं किसी भी नोटिफिकेशन को यहाँ पे फेक या फिर सही नहीं बता सकता क्योंकि ये ऑफिशियल ओरिजिनेट इसका यानी कि स्रोत हमें नहीं मिल पा रहा है। ये Social Media पे वायरल हो रहा था नोटिफिकेशन, तो इसलिए मैंने सोचा कि आप तक पहुंचाया जाए जरूर से। दोस्तों यहाँ पे जो चीजें लिखी गई हैं मैं आपको पढ़ के बता देता हूं कि सेवा में जिला शिक्षा पदाधिकारी Lakhisarai विज्ञापन संख्या दो दो हज़ार बीस को लेकर इसके अंतर्गत पुलिस अवर सेवा निरीक्षक के पदों हेतु यहाँ पे जो वैकेंसी थी बाईस सौ तेरह पदों की, उसकी जानकारी के विरुद्ध में 5 दिसंबर ये डेट मेंशन किया गया है दोस्तों, रविवार को दो पालियों में प्रारंभिक परीक्षा आयोजित करने हेतु यह प्रस्ताव रखा गया है इनके सेंटर्स को लेकर। जी हाँ दोस्तों, Lakhisarai जिले में ये अपडेट किया गया है कि इनके प्रस्ताव रखे गए हैं परीक्षा केंद्र को लेकर प्रस्ताव प्रेषण किया गया है और यही नोटिफिकेशन यहाँ पे दिया गया कि 5 दिसंबर को आपका एग्जाम है जिसके लिए सेंटर्स की डिमांड की जा रही है यहाँ के जी हाँ प्रबंधक महानिदेशक के यहाँ पे सॉरी जिला शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा ये अपडेट दिया गया है। तो उपर्युक्त विषय के अनुसार यहाँ पे बताया गया है कि आलोक में अंकित करना है कि विधान यहाँ पर जो विज्ञापन संख्या दो दो हज़ार बीस के अंतर्गत पुलिस अवर निरीक्षक जो हमारा वैकेंसी है दरोगा का अवर निरीक्षक पद के लिए बाईस सौ तेरह के विरुद्ध में यहाँ पे दोस्तों 5 दिसंबर को रविवार को दो पालियों में इसकी परीक्षा होनी है। इस प्रारंभिक लिखित परीक्षा के आयोजित करने हेतु केंद्र का प्रस्ताव निर्धारित करने के प्रपत्र दिए गए हैं और इसमें उपबंध करने हेतु आदेश प्राप्त हुआ है। ये बातें यहाँ पे लिखी गई हैं दोस्तों, जो कि मुझे साफ-साफ दिख रहा है। अगर हो सकता है कि आपको दिख रहा होगा तो ठीक है, नहीं तो मैं आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पढ़ के बता रहा हूँ। अतः यहाँ पे जो प्रशासनिक प्रपत्र है उसके अनुपालन करते हुए यहाँ पे विषय अंकित करते हुए परीक्षा जो आयोजित करने हेतु परीक्षा केंद्र का प्रस्ताव निम्नलिखित निहित प्रपत्र यहाँ पर दिए गए हैं दोस्तों। अब मैं आपको यहाँ से क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये name of address for the centre और स्कूल कॉलेजेस, जो भी Lakhisarai में स्कूल और कॉलेजेस हैं उनका सेंटर का नाम दिया गया है। ये 10 टोटल नाम है यहाँ पे। ये नंबर ऑफ दोस्तों यहाँ पे जो दिया गया है सेंटर्स दिए गए हैं, number of examinations centres available, ये जो है ये एबिलिटी दी गई है कि ये एबिलिटी जो है आपका है। और टोटल कैपेसिटी, ये टोटल सीटिंग कैपेसिटी कितनी है इन सभी स्कूल के कॉलेजेस की, ये यहाँ पे वर्णित किया गया है टोटल यहाँ पे, ठीक है। अब नंबर यहाँ पे दिया गया है दोस्तों, यहाँ पे सेंटर्स के नाम दिए गए हैं, ये इन स्कूल्स के नाम और कॉलेजेस के नाम दिए गए हैं जो कि यहाँ पे Lakhisarai में अवेलेबल है। और ये उनका टेलीफोन नंबर दिया गया है जो कि यहाँ पे इस स्कूल से संबंधित है, ठीक है, इन सेंटर से संबंधित है। तो ये सारे हैं जो कि नाम आपको अपडेट किए गए हैं इस नोटिफिकेशन में दोस्तों, और ये सेंटर्स अवेलेबल कराए गए हैं जो कि यहाँ पे जिला शिक्षा पदाधिकारी जो है यहाँ पे अपडेट किए हैं। यहाँ पे 24 तारीख का इनका एक सिग्नेचर भी है, देख सकते हैं। और प्रतिलिपि में कहा गया है कि सभी जितने भी विद्यालय हैं और उनके प्रधान हैं यहाँ के, उन सभी को यह केंद्राधीक्षक Lakhisarai के द्वारा सूचित किया जाता है कि परीक्षा का आयोजन दोस्तों 5 दिसंबर को जो होना है उसके लिए हेतु यहाँ पे ये प्रस्ताव रखा जा रहा है उनके सेंटर्स को लेकर। तो ये नोटिफिकेशन दोस्तों वायरल हो रहा था फेसबुक पे, है ना, और मुझे कुछ छात्रों ने व्हाट्सअप भी किया था कि क्या ये सही है या नहीं है। तो मैंने इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी निकालने की कोशिश किया। जिला शिक्षा पदाधिकारी के ऑफिशियल वेबसाइट पे भी आया Lakhisarai के, पर यहाँ पे देखिए ऐसा कोई अपडेट तो दिया नहीं गया है। यहाँ पे जो जिला शिक्षा पदाधिकारी हैं उनके नाम तो दिए गए हैं, Lakhisarai से जो है ये नाम तो उनका दिया गया है, उनका नंबर भी है, बट आप लोग यहाँ पे कॉल मत कीजिएगा, हो सकता है कि यहाँ से कुछ अपडेट नहीं मिले, उल्टा आप लोगों को सुनने को मिल जाए, ठीक है। तो ये जो है आप लोगों को मैं बता दूं कि ये जिला शिक्षा पदाधिकारी के ऑफिशियल अपडेट जो बताई जा रही है यहाँ पे, ये हमें फेसबुक से अपडेट मिल पाया है और कुछ छात्रों ने मुझे मैसेज किया है इस पोस्ट को लेकर। तो अब कितना सच है कितना गलत है ये आपको कुछ समय के बाद पता चली जाएगा। लेकिन आ, मेरा जो कहना है यहाँ पर दोस्तों कि आप सभी छात्रों से कि आप अपनी तैयारी को बनाए रखिए, आप अपनी तैयारी में बने रहिए। आपका एग्जाम कल होगा तो कल एग्जाम देना होगा, आपका एग्जाम अगले साल होगा तो अगले साल देना, लेकिन एग्जाम होगा इस बात को मान के चलिएगा, टूटना नहीं है। और ऐसे जो नोटिफिकेशन है वो लगातार बीच बीच में बहुत सारी चीज़ें वायरल होती रहेंगी, लेकिन इसका ये मतलब नहीं होता है कि आप यहाँ पे नर्वस हो जाएं। अगर आपकी तैयारी नहीं भी है तो भी आप यहाँ पे अच्छे से फुल कॉन्फिडेंस में एग्जाम देने जाएंगे। सब कुछ आपका पिछली बार भी पढ़ा होगा और इस बार भी पढ़ा होगा, लेकिन जो छात्र यहाँ पे तैयारी कर रहे हैं लगातार एक साल से, मैं उन सभी को यही कहना चाहूँगा कि इस नोटिफिकेशन को अभी भी सीरियस लेने की जरूरत नहीं है। ये एग्जामिनेशन डेट हो सकता है कि आगे भी एक्सटेंड किया जाए, क्योंकि सेंटर्स का प्रस्ताव रखा गया है इस नोटिफिकेशन में, जैसा कि बताया जा रहा है, और ये प्रस्ताव अभी मंजूरी नहीं मिली है। यहाँ पे प्रस्ताव के लिए एप्लीकेशन बताया गया है, इतने सेंटर्स अवेलेबल हैं, इतने कॉलेज, इतने स्कूल जो है अवेलेबल है, नंबर ऑफ कैपेसिटी इस स्कूल की इतनी है, ये सारी चीज़ें आपको बताई गई है। तो संभावनाएं यहाँ पे है कि 5 दिसंबर को हो सकती हैं, लेकिन अभी भी ये क्लियर नहीं करूंगा मैं आप लोगों को, ना ही हो रहा है यहाँ से क्लियर। तो इस वीडियो को मैं सिर्फ और सिर्फ इसीलिए बनाया हूँ कि ये सारी चीज़ें आप तक पहुंचाई जा सके कि ऐसी चीज़ें हो रही हैं, आपका एग्जाम हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, लेकिन आपको तैयार रहना, आपका एग्जाम कल हो परसों हो कभी भी हो, एग्जाम देना पड़ेगा। धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।